दोस्तों, अगर आपके पास एक ही बैंक के दो ब्रांच में अकाउंट है और आप दोनों अकाउंट में एक ही मोबाइल नंबर लिंक करके रखा है, या अगर आपके पास दो बैंक में अकाउंट है और आप दोनों अकाउंट में दोनों बैंकों में एक ही नंबर जो है, एक ही मोबाइल नंबर लिंक करके रखा है, तो आपको नुकसान हो सकता है, आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि क्या नुकसान हो सकता है और क्या है rbi की नई गाइडलाइन जिससे कि आपको नुकसान हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि अगर आपके पास एक ही बैंक के दो ब्रांच में अकाउंट है और दोनों में आपने एक ही मोबाइल नंबर लिंक करके रखा है, या किसी दो बैंक में आपका अकाउंट है और दोनों बैंकों में आपने एक ही मोबाइल नंबर लिंक करके रखा है, तो आपको क्या नुकसान हो सकता है। दोस्तों, एग्जाम्पल से समझते हैं कि अगर आपके पास पंजाब नेशनल बैंक का दो अकाउंट है और आप जो है अपने दोनों अकाउंट में एक ही मोबाइल नंबर दे रखा है, आप समझ रहे हैं कि दोनों अकाउंट मेरा ही है और मोबाइल नंबर भी मेरा ही है, तो हम जो है दोनों अकाउंट में जो है अपना एक ही मोबाइल नंबर दे देते हैं। तो दोस्तों, इससे क्या होगा कि ये जो है rbi की गाइडलाइन के खिलाफ है। तो दोस्तों, आइए देखते हैं कि rbi की गाइडलाइन क्या कहता है जिससे कि आपको नुकसान हो सकता है। दोस्तों, आपको प्रॉब्लम ये होगा कि दोस्तों अभी जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में whatsapp banking आया है, तो अगर आपके पास एक ही मोबाइल नंबर दोनों अकाउंट में लिंक है, तो जब आप अपने मोबाइल नंबर से whatsapp banking को एक्टिवेट करना चाहेंगे तो एक ही कोई अकाउंट नंबर जो है एक्टिवेट हो पाएगा, दूसरा अकाउंट नंबर जो है एक्टिवेट नहीं हो पाएगा। दोस्तों, अब दूसरा एग्जांपल देख लेते हैं कि अगर आपके पास यूपीआई आईडी है और आप एक ही मोबाइल नंबर को दोनों बैंकों में लिंक करके रखा है, तो अभी तो दोस्तों केवाईसी नहीं करना पड़ रहा है, लेकिन हो सकता है आगे चल के जो है केवाईसी करना पड़ सके, मैंडेटरी हो सके। तो दोस्तों, इसमें क्या होगा कि जब आपको केवाईसी करने का टाइम आएगा तो उस टाइम में जो है आप एक ही बैंक के केवाईसी कर पाएंगे, दूसरे बैंक के जो है केवाईसी नहीं कर पाएंगे, कोई एक ही बैंक जो है हो पाएगा। तो दोस्तों, तीसरा एग्जांपल देख लेते हैं मोबाइल बैंकिंग की, कि अगर आपका मोबाइल नंबर एक ही ब्रांच के दो, एक ही बैंक के दोनों ब्रांच में लिंक है, तो अभी क्या होता है कि आप मिस कॉल के जरिए जो है अपने बैलेंस को दोनों अकाउंट के चेक कर लेते हैं, लेकिन आगे चल के जो है किसी एक ही बैंक के अकाउंट नंबर को आप चेक कर पाएंगे, दोनों को जो है चेक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि rbi का कहना है कि एक बैंक में दो अकाउंट है तो आप दोनों में अलग-अलग मोबाइल नंबर दे सकते हैं, एक ही मोबाइल नंबर नहीं दे सकते हैं। जैसे कि दोस्तों होता क्या है कि मान लीजिए आपके पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट है और आपके घर में भी किसी के पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट है और आप क्या किए हैं कि अपने मोबाइल नंबर को दोनों अकाउंट नंबर में लिंक करा दिए हैं, तो इससे क्या होगा कि केवाईसी करने के टाइम आप किसी एक ही बैंक के केवाईसी कर पाएंगे, दूसरे बैंक के केवाईसी नहीं कर पाएंगे।
तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि अगर आपके पास दो बैंकों में अलग-अलग अकाउंट है और आप जो है दोनों में अपना मोबाइल नंबर दे रखा है तो दोस्तों इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि आप जो है आसानी से दोनों बैंक की अलग-अलग जो है केवाईसी भी कर सकते हैं, मोबाइल बैंकिंग भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास दो बैंक में अकाउंट है और आप दोनों बैंकों में एक ही मोबाइल नंबर दे रखा है तो इसमें आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपके पास एक ही बैंक में दो अकाउंट है, जैसे कि मान लेते हैं अगर आपका एक अकाउंट है और आपके घर में किसी का अकाउंट है और आप जो अपने मोबाइल नंबर को दोनों बैंकों में दे रखा है तो उसमें आपको दोस्तों प्रॉब्लम हो सकती है। उसमें दोस्तों आपको केवाईसी करने में प्रॉब्लम हो सकती है, मोबाइल बैंकिंग में भी प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों अगर आपके पास एक ही बैंक में दो अकाउंट है, आपका या किसी आपके घर में किसी का, और आपने जो है एक ही मोबाइल नंबर को दोनों अकाउंट में जो है लिंक करा के रखा है, तो आप क्या करिए कि इसको जो है चेंज करवा लीजिए, किसी दूसरे मोबाइल नंबर को जो है ऐड करवा लीजिए, नहीं तो जो है आगे चल के आपको परेशानी हो सकती है। और अगर आपके पास दो अलग-अलग बैंकों में अकाउंट है और आप एक ही मोबाइल नंबर को दोनों बैंकों में दिया है तो उससे कोई आपको परेशानी नहीं होगी, उसमें आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको अपडेट अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको अपडेट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और प्लीज़ आप जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा कि ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और हमको भी सपोर्ट बनते रहे।